हैप्पी मॉनसून बच्चों। तो बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हम हिंदी परिवेश पढ़ रहे थे, आज हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे। उसमें चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है विशेषण। विशेषण को इंग्लिश इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं। तो बच्चों, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम जो हमने इससे पहले पढ़े हैं चैप्टर व्याकरण में, उसका रिवीजन करते हैं। तो आपको पता है हमने एक संज्ञा नाम का एक चैप्टर भी पढ़ा था, जिसे इंग्लिश में नाउन कहते हैं, है ना। नाम वाले शब्दों को ही संज्ञा कहते हैं। ये आपको याद आया? जितने भी नाम होते हैं किसी व्यक्ति के, वस्तु के, प्राणी के, इन सब के नाम होते हैं और इन नाम वाले शब्दों को ही क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। उसके बाद हमने एक और चैप्टर पढ़े थे जिसका नाम है सर्वनाम। और सर्वनाम यानी जो शब्द संज्ञा के स्थान पर आते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। ये भी हमने व्याकरण में पढ़ चुके हैं। और सर्वनाम शब्द कौन से होते हैं बताइए आप मुझे। सर्वनाम शब्द मैं, तुम, हमारा, मेरा, उसका, ये सब सर्वनाम शब्द होते हैं ना। तो ये दोनों चैप्टर हमने व्याकरण में पढ़ चुके हैं और इसी चैप्टर के आधार पे आज का हमारा नया चैप्टर है जिसका नाम है विशेषण। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि विशेषण यानी क्या? विशेषण यानी उसकी विशेषता, उसकी क्वालिटी। अब विशेषता यानी कि उसकी कुछ खास बातें, है ना। ये तो हम सभी को पता है कि हर चीज़ की, हर इंसान में, हर वस्तु में, हर चीज़ में कुछ ना कुछ, कोई ना कोई खास बात होती है। जैसे कि हमारे क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं और सब बच्चे में कोई ना कोई एक ख़ास बात होती है, उसकी एक विशेषता होती है। तो जो उसके अंदर की जो क्वालिटी है और उसके जो ख़ास बात है वही हमारा विशेषण होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए हमारे क्लास में एक कोई लड़का है जो बहुत बुद्धिमान है। उदाहरण के लिए हम ले लेते हैं, एक लड़का है जिसका नाम राम है, तो हम लोग कहेंगे कि राम बहुत राम बुद्धिमान है। तो राम क्या हुआ? एक नाम हुआ, नाम हुआ ना। नाम वाले शब्दों को क्या कहते हैं हम? संज्ञा। तो इस सेंटेंस में राम बुद्धिमान है, इस सेंटेंस में राम संज्ञा हुआ। और राम की विशेषता क्या बता रही है हमें कि वो कैसा लड़का है? बुद्धिमान। तो जो बुद्धिमान वर्ड है वो क्या है हमारा? विशेषण। राम की खास बात यही है ना कि वो बहुत बुद्धिमान है। तो जो बुद्धिमान वर्ड हुआ वो क्या हुआ हमारा? विशेषण।
तो बच्चों, अब हम इसको आपके टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं। तो आपकी व्याकरण बुक निकालिए, उसमें पेज नंबर थर्टी सिक्स देखिए। उसमें बहुत सारे उदाहरण दिए हुए। सबसे पहले एक चित्र बना हुआ है। किसका है एक चित्र देखिए ऊपर, एक तितली का। उसमें लिखा हुआ है सुंदर तितली। तो बच्चों मुझे बताइए, इस वाक्य में संज्ञा शब्द कौन सा है हमारा? तितली। और तितली की क्या विशेषता बता रही है कि वो तितली कैसी है? सुंदर है। तो ये जो सुंदर शब्द है वो क्या है हमारा? विशेषण। उसके बाद नेक्स्ट एक लड़का है। वो लड़का कैसा है? मोटा। और इस वाक्य में लड़का क्या है हमारा? संज्ञा। और लड़के की विशेषता क्या बता रही है हमें कि लड़का कैसा है? मोटा है, है ना? मोटा दिख रहा है ना हमें चित्र में। तो ये जो मोटा वर्ड हुआ वो क्या हुआ हमारा? विशेषण। उस लड़के की क्या क्वालिटी है, उस लड़के में क्या खास बात है कि वो लड़का कैसा है? मोटा है। तो जो मोटा वर्ड हुआ वो हमारा क्या हुआ? विशेषण हुआ। अब नेक्स्ट चित्र देखिए, उसके बाद एक अनार है। बच्चों अनार तो बहुत सारे होते हैं ना, बहुत सारे देखे आपने, लेकिन अगर हम आपके चित्र में एक अनार दिख रहा है, उस चित्र को अगर हम बोलेंगे कि इसकी विशेषता बताइए, तो इस चित्र की विशेषता क्या बताओगे आप कि एक चित्र, ये तो अनार है, लेकिन ये अनार कैसा है? लाल है। तो लाल क्या हुआ, इसकी विशेषता हुई है ना, इसकी क्वालिटी हुई ना एक अच्छी। तो ये जो लाल शब्द हुआ वो हमारा क्या हुआ? विशेषण। और इस अनार हमारा क्या हुआ? संज्ञा, है ना। संज्ञा एक नाम है ना, एक फल का नाम है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, एक इमली का चित्र बना हुआ है और क्या लिखा हुआ है? खट्टी इमली। तो इमली हमारी क्या हुई? संज्ञा हुई, एक नाम हुआ ना इमली। और इसकी विशेषता क्या बता रही है कि इमली कैसी है? खाने में खट्टी है, है ना। तो ये जो खट्टी वर्ड है वो हमारा क्या हुआ? विशेषण। इमली तो हम सबको पता है, ये दिख भी रही है हमें कि ये तो क्या है, एक इमली है, लेकिन इस इमली की क्या विशेषता है, इस इमली की क्या खास बात है कि ये इमली कैसी है? खट्टी है। तो जो खट्टा वर्ड हुआ वो हमारा क्या हुआ? विशेषण हुआ। फिर बढ़ते हैं अगले चित्र की ओर। यहाँ पे एक कॉइन दिख रहा है आपको, टेन का कॉइन, दस का, दस का सिक्का दिख रहा है ना। तो यहाँ लिखा हुआ है दस रुपए, और रुपए क्या हुआ हमारा? संज्ञा शब्द। और इस दस रुपए की विशेषता क्या बता रही है हमें मतलब इस सिक्के का हमें क्या विशेषता बता रही है कि ये किसका है? दस का है, है ना? और ये दस क्या हुआ हमारा? विशेषण हुआ। अगर इसके जगह पाँच लिख होता, पाँच का कॉइन होता तो रुपए जो होता वो हमारा क्या होता? संज्ञा होता। और जो पाँच शब्द है वो क्या होता हमारा? विशेषण होता। फिर एक और उदाहरण है, देखिए आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, बहुत सारे आम है, है ना? कितने आम है? पाँच आम। तो इस वाक्य में संज्ञा क्या हुआ हमारा? आम हुआ। और कितने आम हैं? आम की विशेषता बता रहे हैं ना यहाँ पे कि कितने हैं क्वालिटी में, क्वांटिटी में पाँच है, है ना? तो ये जो पाँच है वो क्या हुआ हमारा? विशेषण हुआ। पाँच जो शब्द है वो क्या हुआ हमारा? विशेषण हुआ। तो बच्चों, विशेषण को समझने के लिए क्या करना है हमें? आपको मैंने पहले ही बताया कि हर सब में कोई ना कोई विशेषता होती है और उसकी पहचान करने के लिए हमें क्या करना है? उससे प्रश्न करना है। अब आप कह रहे होंगे कि किस तरह के प्रश्न करना है। जो भी सेंटेंस दिया हुआ है उसमें हमें प्रश्न करना है, क्या लगा के कि वो कितना है, कैसा है, ये शब्द लगा के हमें प्रश्न करना है। और ये प्रश्न करने के बाद जो आंसर हमें मिलता है वो हमारा क्या होता है? विशेषण होता है। जैसे आपके चित्र में भी दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे तितली कैसी है, तितली के आगे हमने कैसी वर्ड लगा दिया तो हमें पता चल गया इसका उत्तर क्या है, तितली सुंदर है। तो जो सुंदर वर्ड हुआ वो हमारा क्या हुआ? विशेषण हुआ। उसके बाद लड़का कैसा है, ये हमने प्रश्न किया तो इसका उत्तर क्या होगा? लड़का मोटा है। तो लड़का तो संज्ञा शब्द हुआ और मोटा क्या हुआ हमारा? विशेषण। उसके बाद अनार कैसा है, फिर इसका उत्तर क्या होगा? लाल। फिर इमली कैसी है, फिर इसका उत्तर क्या होगा? खट्टी। ये सब उत्तर आपके चित्र में दिए हुए हैं, है ना? उसी से देख के हम बोल रहे हैं और प्रश्न भी हम स्वयं ही बना रहे हैं। फिर नेक्स्ट, रुपए कितने हैं? रुपए कितने हैं? दस। तो दस क्या हुआ हमारा? विशेषण। उसके बाद आम कितने हैं? आम कितने थे इस चित्र में? पाँच थे।
तो पांच वर्ड क्या हुआ हमारा? विशेषण। तो बच्चों, ये जो है दस, पाँच, यही सब शब्द सिर्फ हमारे विशेषण नहीं होते, ये आपको उदाहरण के लिए दिया हुआ है। यहाँ पे अगर चार होता, जैसे चार आम है, तो आम क्या हुआ हमारा? संज्ञा हुआ। और आम की विशेषता क्या बता रही है कि वो कितने हैं? चार है। तो चार वर्ड क्या हुआ हमारा? विशेषण हुआ। तो ये एक उदाहरण के लिए आपको समझाया गया है। यहाँ पे कितने भी नंबर हो सकते हैं, ठीक है। अब तो हमने इस चित्र से हमने क्या देखा कि तितली, लड़का, अनार, इमली, रुपए और आम, ये सारे वर्ड क्या थे? संज्ञा शब्द थे, है ना, ये आप सभी को पता है। और फिर सुंदर, मोटा, लाल, खट्टी, दस और पाँच, ये सारे शब्द क्या है? हमारे संज्ञा शब्द की विशेषता बता रहे हैं कि तितली कैसी थी? सुंदर थी। लड़का कैसा था? मोटा था। इमली कैसी थी? खट्टी थी। ये सब विशेषता बता रहे हैं। तो ये सब जो शब्द है हमारे, ये शब्द हमारे क्या हुए? विशेषण शब्द हुए। कौन से? सुंदर, मोटा, लाल, खट्टी, दस, पाँच, ये सारे शब्द हमारे क्या हुए? विशेषण शब्द हुए। तो बच्चों, अब हम विशेषण की परिभाषा देखते हैं और इसे और अच्छे से विस्तार से समझते हैं। तो विशेषण की परिभाषा देखिए, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। एक बार और रिपीट करते हैं हम लोग। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। ये परिभाषा को आप लोग बच्चों घर पे अच्छे से याद कीजिएगा। अब हम इस परिभाषा को समझते हैं कुछ उदाहरण द्वारा। तो देखिए, आपकी स्क्रीन पे मैंने एक उदाहरण रखा है। एक लड़का है, उसके हाथ में एक घड़ी है और वो लड़का क्या कह रहा है? मेरी घड़ी बहुत सुंदर है। तो बच्चों, आप सब बताइए कि इस वाक्य में संज्ञा शब्द है? हाँ है। कौन सा शब्द है बताइए? घड़ी। घड़ी एक वस्तु का नाम है ना, और सर्वनाम भी है मेरी, है ना। तो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता क्या बता रहा है? सुंदर। वो घड़ी, वो लड़का कह रहा है ना, लड़के के पास घड़ी है लेकिन वो कैसी है? सुंदर। तो सुंदर उसकी विशेषता है। तो ये जो सुंदर वर्ड हुआ, ये क्या हुआ हमारा? विशेषण शब्द हुआ, है ना। अब एक और उदाहरण देखते हैं। देखिए, यह लड़का मोटा है, ये आपके टेक्स्ट बुक में भी था। ये लड़का तो हमें दिख रहा है, लेकिन इस लड़के की विशेषता क्या है कि ये लड़का कैसा है? मोटा है। इस लड़के की क्या खास बात है? ये मोटा है। तो मोटा जो शब्द हुआ वो हमारा क्या हुआ? विशेषण हुआ, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, बंदर की टोपी पीली है। आपको एक बंदर दिख रहा है। बंदर क्या हुआ हमारा? प्राणी का नाम है ना एक। तो बंदर क्या हुआ हमारा? संज्ञा शब्द हुआ। और टोपी टोपी भी एक वस्तु का नाम है। वस्तु का नाम है तो ये टोपी भी हमारा क्या हुआ? संज्ञा हुआ। तो टोपी की विशेषता क्या बता रही है? एक उसका रंग बता रहा है। कौन से रंग बता रहा है? पीले रंग की। तो इस वाक्य में विशेषण क्या हुआ हमारा? पीली। तो बच्चों, देखिए कुछ और विशेषण शब्द है आपके पेज नंबर थर्टी सेवन पर। चार, हरा, मेहनती, अच्छी, नमकीन, मीठा, भला, बुरा, लंबा, छोटा, दो, सात, चतुर, बढ़िया, काला, ऊँचा। ये कुछ विशेषण शब्द आपको उदाहरण के लिए दिए हुए हैं। ये सारे मिक्स है। मैं आपको इसको थोड़ा अलग वे में आपको थोड़ा समझाती हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले है स्वाद। स्वाद यानी टेस्ट। हम कोई भी वस्तु खाते हैं, कोई भी चीज़ खाते हैं तो हमें उसका टेस्ट पता चलता है कि वो खाने में मीठी है, खट्टी है, तीखी है, नमकीन है, वो खा के हमें पता चल जाता है है ना? जैसे उदाहरण के लिए अगर हम गुलाब जामुन खा रहे हैं तो आप ऐसा बोलोगे गुलाब जामुन मीठे हैं, है ना? तो इस वाक्य में मीठा क्या हुआ? गुलाब जामुन की विशेषता बता रहा है है ना? और ये मीठा हमारा क्या शब्द हुआ? विशेषण शब्द हुआ। और गुलाब जामुन संज्ञा हुई। तो देखिए यहाँ पे कुछ दिए हुए स्वाद के उदाहरण, मीठा, कड़वा, खट्टा, नमकीन, तीखा आदि आदि यानी इसके अलावा और भी। फिर नेक्स्ट आकार आकार यानी शेप। जैसे आपके चित्र में सबसे पहले उदाहरण में दिया था, लड़का कैसा था? मोटा था, है ना? तो वो उसकी विशेषता थी, विशेषण था वो शब्द मोटा। तो आकार के कौन कौन से उदाहरण हो सकते हैं देखिए, गोल, चौकोर, चौड़ा, मोटा, पतला, बड़ा, ऊँचा, नीचा आदि। ये सब आकार के उदाहरण है। उसके बाद गुण अवगुण, इसका भी उदाहरण आपके इसमें दिया था। तितली कैसी थी? सुंदर थी, है ना? तो इसके उदाहरण देखिए, अच्छा, बुरा, सुंदर, कोमल, कायर आदि।
फिर नेक्स्ट माप तौल। माप तौल का भी उदाहरण आपको दिया था। उसकी क्वांटिटी उसकी दस रुपये फिर उसमें आम का भी था। आम कितने थे? पाँच थे। तो इसी प्रकार यहाँ पे कुछ उदाहरण है उसके। दो किलो, तीन मीटर, चार लीटर। इसकी जगह दूसरा भी हो सकता है, कितने भी गिनती हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि दो, तीन, चार इतना ही हो, इसके अलावा कितनी भी गिनती हो सकती है, वो उसकी विशेषता कहलाएगी। उसके बाद संख्या संख्या यानी नंबर। दो, चार, दर्जन, पाँच, छः, सात, आठ, कितने भी नंबर यहाँ पे हो सकते हैं। फिर रंग, काला, गोरा, लाल, पीला, नीला, कोई भी रंग यहाँ पे हो सकता है। जो उस वस्तु की विशेषता बताए, वो शब्द हमारा क्या कहलाता है? विशेषण कहलाता है। अब बच्चों, एक और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे हम देखते हैं। विशेषण शब्द संज्ञा से पहले भी आ सकते हैं और बाद में भी आ सकते हैं। तो बच्चों, जो हमारे विशेषण शब्द होते हैं, वो हमारे संज्ञा शब्द के पहले भी आते हैं और उसके बाद में भी आ सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि पहले संज्ञा शब्द आएगा, उसके बाद ही विशेषण शब्द आएगा, ये ज़रूरी नहीं है। इसका उदाहरण द्वारा हम लोग समझते हैं। तो चलिए पहला उदाहरण देखते हैं। केले सस्ते हैं। ये एक सेंटेंस है यहाँ पे। क्या है? केले सस्ते हैं। केले तो आप सभी को पता है। तो केला वर्ड क्या हुआ हमारा? संज्ञा हुआ, है ना? और केले की क्या विशेषता बता रही है कि केले कैसे हैं? सस्ते हैं। तो जो सस्ता शब्द है वो क्या हुआ हमारा? विशेषण हुआ। तो पहले क्या हुआ इस वाक्य में? पहले हमारा संज्ञा आया, उसके बाद विशेषण आया, है ना? लेकिन कोई कोई वाक्य में पहले विशेषण आता है और उसके बाद संज्ञा आता है। इसका एक उदाहरण देखते हैं हम लोग। लंबे वृक्ष पर घोंसले बने हैं। ये एक सेंटेंस है। वृक्ष कैसे है? वृक्ष यानी पेड़। तो एक बहुत बड़ा पेड़ है, वो पेड़ कैसा है? लंबा है, लंबे है और उस पर क्या बने? घोंसले बने हुए हैं। तो इस वाक्य में बच्चों देखिए, विशेषण शब्द पहले आया है। क्या आया है? लंबे। उस पेड़ की विशेषता बता रहा है, पेड़ कैसा है? लंबा है। तो इस वाक्य में विशेषण पहले आया, उसके बाद संज्ञा आया। जिस तरह मैंने आपको कहा था कि ये ज़रूरी नहीं होता कि पहले संज्ञा आए उसके बाद विशेषण आए, ये वाक्य के ऊपर डिपेंड होता है। ठीक है।
तो अब बढ़ते हैं हमारे आगे की ओर कि आज हमने क्या सीखा। तो बताइए बच्चों, आज हमने क्या सीखा? आज हमने विशेषण पढ़े। एक बार हम लोग इसका रिवीजन कर लें। विशेषण यानी जो शब्द से हमें पता चले उसकी विशेषता, उसे विशेषण कहते हैं। इसका, उसकी परिभाषा विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द के बारे में बताते हैं। और इन शब्द से, इन शब्दों से कैसा या कितना पता चलता है, ये भी हमने पढ़े थे। मैंने आपको बताया था कि विशेषण शब्दों को जानने के लिए हमें उससे प्रश्न करना चाहिए कि वो कैसा है या फिर कितना है। तो जो उत्तर हमें मिलता है वो उत्तर हमारा विशेषण होता है। एक बार और उदाहरण देख लेते हैं हम लोग कि तितली कैसी है, ये हमने प्रश्न किया था, है ना। तो इसका उत्तर क्या मिला था हमें? तितली सुंदर है। तो जो सुंदर वर्ड हुआ वो क्या हुआ हमारा? विशेषण हुआ। तो बच्चों, ये था आज का हमारा चैप्टर। इससे पहले एक बार हम लोग इसका, इसकी परिभाषा को एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। तो क्या थी इसकी परिभाषा? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो बच्चों, ये था आज का हमारा चैप्टर। Thank you.